दोस्तों, आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आज हम करेंगे हिंदी का निबंध नोटबंदी। नोटबंदी का अर्थ है प्रचलित मुद्रा की मान्यता को समाप्त कर देना। अर्थात जिस नोट से हम कुछ भी खरीद सकते हैं, उस नोट का कागज़ का टुकड़ा मात्र रह जाना। मुद्रा मतलब करेंसी और मान्यता मतलब रिकॉग्निशन। हम सबने हाल ही में अपने देश में इसका अनुभव किया है, जब पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये के नोटों की मान्यता समाप्त कर दी गई थी। आपको याद होगा कि उस दौरान बैंकों और एटीएम के सामने लंबी लंबी लाइनें लगी रही थी, रहती थी। लोगों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा था। सवाल है कि यदि लोगों को परेशानी होती है तो सरकार नोटबंदी करती क्यों है? ये जानने के लिए हमें ये समझना होगा कि सरकार काम कैसे करती है। आपने देखा होगा कि सरकार पुल, स्कूल, सड़कें, अस्पताल आदि बनवाती है और भी बहुत सारे कार्य करती है। इसके लिए धन इकट्ठा करने हेतु सरकार विभिन्न प्रकार के कर लगाती है। कर मतलब टैक्सेस। उन करों से प्राप्त धन से ही सरकार जनता की भलाई के ये कार्य करती है। किंतु कुछ लोग कर देने से बचना चाहते बचना चाहते हैं। ऐसे लोग लेन देन का जो भी कार्य करते हैं, वह नकद रुपयों के माध्यम से करते हैं। नकद मीन्स कैश रुपए। क्योंकि बैंकों के माध्यम से किए गए लेन देन का पता सरकार को चल जाता है। इस प्रकार सरकार से छिपाकर वह अपना व्यापार या अन्य कार्य करते रहते हैं और कर भी चोरी करते हैं। कर की चोरी करते हैं। कर की चोरी के लिए सरकार से छिपाकर कमाए गए धन को ही काला धन कहते हैं। काला धन जिसे हम इंग्लिश में ब्लैक मनी भी कहते हैं, आपने सुना होगा। इससे सरकार की आय में तो कमी होती थी, होती ही है। आय मतलब इनकम। इस छिपे इस छिपे हुए धन का प्रयोग समाज और राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में भी इस्तेमाल होता है। अचानक नोटबंदी की घोषणा से ऐसे कर चोर कर चोरों से, से की सरकार से छिपाए हुए सारे नोट बेकार हो जाते हैं। या तो उन्हें उन नोटों को बैंक में जमा कर, कराना पड़ता है और या फिर नष्ट करना पड़ता है। अगर वह बैंकों में जमा करते हैं तो उन्हें ये बताना पड़ेगा कि ये पैसा उनके पास कहाँ से आया। उस पर उन्हें कर भी चुक चुकाना होगा और जुर्माना भी देना होगा। इससे सरकार के खजाने में वृद्धि तो होती ही है। वृद्धि मीन्स इंक्रीजमेंट। गलत कार्यों में लगे लोगों की कमर भी टूट जाती है। हमारे देश में भी ऐसे ही परिणाम देखे गए हैं। यही कारण है कि कठिनाइयों का सामना करने के बाद भी जनता ने नोटबंदी के निर्णय का स्वागत किया है। तो दोस्तों, ये था नोटबंदी का निबंध। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और लाइक करना मत भूलना।